हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप मटर को एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं और इसके साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इसका जो फ्लेवर है और कलर है उसको ख़राब किए बिना हम इसे एक साल तक स्टोर करके कैसे रख सकते हैं। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इसके लिए मैंने यहाँ पे लगभग डेढ़ से दो किलो मटर लिए थे, जिन्हें मैंने अच्छे से छील लिया है। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो ख़राब दाने हैं वो आपको इसमें से निकाल देने हैं, नहीं तो वो बाकी के मटर को भी ख़राब कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने ये जो मटर हैं इनको अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसे अब हम साइड पे रख देते हैं। और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें हम पानी डाल देंगे। पानी आप अपने मटर की क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे लगभग मैं एक से डेढ़ लीटर पानी ले रही हूँ और इसे अब हम गर्म होने देंगे। अगर आप इसे ठंडे पानी में डाल देंगे तो जो मटर हैं वो ओवर कुक हो जाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें पानी को गर्म होने देना है और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग दो चम्मच चीनी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी डालने से दो काम होंगे, एक तो जो मटर का कलर है वो एज इट इज़ ऐसा ही रहेगा और दूसरा इसमें एक हल्की सी मिठास आ जाएगी। और अब ये जो चीनी है ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है और अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर जो हमने छील के रखे थे। आप एकदम से सारे मटर इसमें नहीं डालें, थोड़े-थोड़े करके मटर इसमें डालें, क्योंकि जो पानी है वो बहुत गर्म है। तो आपको ये जो काम है वो बहुत ध्यान से करना है। ये सारे मटर मैंने इसमें डाल दिए हैं और अब हम गैस का जो फ्लेम है वो हाई रखेंगे और इसे घड़ी देखकर पूरे तीन मिनट के लिए हम इसे बॉईल करेंगे। इस पूरे प्रोसेस को ब्लांचिंग बोलते हैं। ब्लांचिंग से क्या होता है कि इसकी जो डस्ट है वो रिमूव हो जाती है और उसके साथ ही साथ ये जो ब्लांचिंग है ये जो एक्शन ऑफ एंजाइम है उसको ख़त्म करती है। और इससे क्या होता है कि जो इसका फ्लेवर है या कलर है या टेक्सचर है वो एज इट इज़ सेम रहता है। इसे बॉईल करने से वो बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो इसलिए ये जो ब्लांचिंग है ये करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे मटर को सिर्फ छील के स्टोर कर लेंगे तो थोड़े टाइम बाद क्या होगा कि उसका जो कलर है या टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा और वो जो हम बनाएंगे उसको तो वो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेंगे। इसलिए ये सारा प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है अगर आप मटर को लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं।
और इसे ऐसे बॉयल करके रखने से क्या होगा कि इसमें जो विटामिन ए है या सी है वो इसी में ही रहेगा, वो ख़त्म नहीं होगा। तो इसलिए ये प्रोसेस आप ज़रूर फॉलो करें। और अब आप देख रहे हैं कि इसे रखे हुए लगभग दो से ढाई मिनट हो चुके हैं और जो मटर है वो धीरे धीरे ऊपर आना शुरू हो चुके हैं। ये भी एक साइन है कि ये जो मटर है ये हमारे हो चुके हैं और इसे हमें ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। और अब हम क्या करेंगे कि जो गैस का फ्लेम है वो बंद कर देंगे और ये सारे मटर को हम छान लेंगे। एक छन्नी में हम धीरे धीरे करके ये सारे मटर निकाल लेंगे और इसके बाद डायरेक्टली हम इसे डालेंगे ठंडे पानी में। इससे क्या होगा कि मटर को एक शॉक मिलेगा और इससे दो काम होंगे। एक तो इसका जो कलर है वो ख़राब नहीं होगा, वो हरा ही रहेगा और दूसरा इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो स्लो हो जाएगा और ये एक्स्ट्रा सॉफ्ट नहीं होंगे। और अब हम इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे छन्नी में और इसका जो सारा एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल देंगे। और उसके बाद हम इसे डालेंगे एक कॉटन के कपड़े के ऊपर और इसको अच्छे से हम फैला देंगे और इसे छोड़ देंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है या मॉइस्चर है वो निकल जाए। और पंद्रह से बीस मिनट बाद जब ये ठंडे हो जाएं तब हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे एक पॉलीथीन में। आप किसी भी तरह का पॉली बैग ले सकते हैं। मैं यहाँ पे सील्ड वाले पॉली बैग ले रही हूँ। आप चाहे तो इसे किसी कंटेनर में भी भर के रख सकते हैं। और ये जो सारे मटर है हम इन पॉली बैग्स में भर लेंगे। आपको इन्हें थ्री फोर्थ ही भरना है, पूरा ऊपर तक नहीं भरना है। और इसे सील करके आप रख दें इसे Freezer में और आप इसे लगभग एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको सब्ज़ी बनानी है आप थोड़े से मटर निकालें और इसे यूज़ करें। तो I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.